नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है AyurvedicUpchar में। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं moringa. Moringa या सहजन, जिसका वैज्ञानिक नाम moringa ओलिफेरा है। काफ़ी हद तक संभव है कि आपने भी इसकी सब्जी खाई होगी। जैसा इसका खाने में स्वाद है, ठीक उसी तरह पाए इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्वों की मात्रा भी है। सहजन में बीटा कैरोटीन, एमिनो एसिड, कई प्रकार के फिनोलिक पाए जाते हैं। moringa की छाल गोंद बनाने के लिए, जबकि इसके फूलों का प्रयोग हर्बल टॉनिक के रूप में किया जाता है। moringa के संपूर्ण वृक्ष का इस्तेमाल औषधीय उपयोग में किया जाता है। सहजन मुख्य रूप से अफगानिस्तान, उप हिमालय क्षेत्र, बांग्लादेश, भारत और पाकिस्तान में भरपूर पाया जाता है। आइए कुछ जानते हैं इसके महत्वपूर्ण फायदे। त्वचा को चमकदार बनाता है। moringa की फली से बनी सब्जियां या फिर इसके बीज का तेल त्वचा पर लगाने से त्वचा चमक हमेशा बरकरार रहती है, क्योंकि इसमें विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन ए त्वचा को सुंदरता को बरकरार रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। moringa सेवन से ड्राई त्वचा खिल उठती है। यही नहीं, moringa चेहरे पर होने वाले पिंपल्स को भी खत्म करता है, आपकी त्वचा को निखारता है। moringa शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने में भी फायदेमंद है। moringa के फल की सहायता से शुक्राणुओं की संख्या और उनकी गुणवत्ता में भी सुधार किया जा सकता है। यही हमारी महिलाओं के लिए भी परेशानियों को दूर करने वाला होता है। सहजन का सेवन महिलाओं को गर्भाशय की समस्याओं से बचाता है। पुरुषों में यह शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने के साथ साथ उनके वीर्य को भी गाढ़ा करने में बहुत ज़्यादा मददगार है। छोटे बच्चों के लिए वरदान है moringa. छोटे बच्चों की तंदुरुस्ती के लिए भी moringa का सेवन महत्वपूर्ण माना जाता है। आपको बता दें कि सहजन में कैल्शियम, लोहा, मैग्नीशियम, फास्फोरस आदि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। शरीर में कैल्शियम बच्चों की हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने में सहायक होते हैं। वहीं गर्भवती महिलाओं को यदि इसके दौरान सहजन का सेवन कराया जाए तो उनके होने वाले बच्चे में कैल्शियम की भरपूर मात्रा मिलती है। इसमें पाए जाने वाले सभी तत्व बच्चों के लिए स्वस्थ रखने में सहायक भूमिका निभाते हैं। यदि आप सरदर्द से परेशान रहते हैं तो इससे राहत के लिए आप सहजन का इस्तेमाल कर सकते हैं। moringa के पत्तों का पेस्ट बनाकर घाव पर लगा सकते हैं। सर दर्द में इसका फ़ायदा लेने के लिए इसकी सब्जी बनाकर खा सकते हैं। आप चाहें तो सहजन के पत्तों को पीस कर इसे हल्का गर्म करके सिर पर लेप करने से आपको सिर दर्द में जल्दी ही लाभ मिलेगा। इसके अलावा इसके बीजों को पीसकर सूंघने से भी सिर दर्द दूर दूर तक नहीं रहता। सहजन के बीजों का पाउडर भी सर दर्द दूर करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। जिन लोगों को हाई बीपी की समस्या रहती है, उस दौरान अगर आप सहजन की पत्तियों का रस निकाल करके उसका काढ़ा बना करके सुबह शाम रूटीन में लिया जाए तो आपकी हाई बीपी की समस्या भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, आप सहजन की सब्जी खाइए, सहजन के फलियों का अचार डालिए या फिर पत्तियों को पाउडर बनाकर भी आप ले सकते हैं। moringa की पत्तियों में पालक की तुलना से तीन गुना ज़्यादा आयरन पाया जाता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्र और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।